Hello everyone, welcome back to my channel R M study time. बच्चों, आज हम लोग जा रहे हैं क्लास नाइन्थ का poem number eight on killing a tree का hindiexplanation पढ़ने। इसके पोइट हैं Gieve Patel और इस पोएम में उन्होंने बताया है कि किसी भी पेड़ को हम इतनी आसानी से मार नहीं सकते हैं। तो क्या-क्या तरीके हैं उस पेड़ को मारने के, उन्होंने इस पोएम में एक्सप्लेन किया है। इस पोएम में उनका ये कहने का मतलब नहीं है कि हमें पेड़ों को काटना चाहिए या ख़त्म कर देना चाहिए, क्योंकि पेड़ तो हमारे जीवन रेखा है, इनके बिना हम नहीं रह सकते हैं। अर्थात हमें पेड़ों को बचाना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक करें। सो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। It takes much time to kill a tree. किसी वृक्ष की हत्या करने में बहुत समय लगता है। Not a simple jab of the knife will do it. चाकू के साधारण आघात से यह नहीं होगा। It has grown slowly consuming the earth. यह उगा है धीरे धीरे धरती का उपभोग करते हुए। राइजिंग आउट ऑफ इट, बाहर निकलते हुए। फीडिंग अपॉन इट्स क्रस्ट, भूपटल से पोषण लेते हुए। ऑब्जर्विंग ईयर्स ऑफ सनलाइट, वर्षों तक सूर्य के प्रकाश, एयर, हवा, वाटर, पानी का अवशोषण करते हुए। And out of its leprous hide sprouting leaves, और अपनी कठोर छाल से कोपले निकालते हुए। इस पैसेज में पोइट ने यह बताया है कि एक पेड़ क्या-क्या कंज्यूम करके किस तरह से वह बड़ा होता है। सो हैक एंड चॉप, इसे बलपूर्वक बार-बार काटो। But this alone won't do it, लेकिन इससे काम नहीं चलेगा। Not so much pain will do it, और इतनी पीड़ा से काम नहीं चलेगा। The bleeding bark will heal, रक्तस्रावित छाल के घाव भर जाएँगे। And from close to the ground, और भूमि के निकट से, will rise curled green twigs, लहरदार हरी टहनियाँ, मिनिएचर बफ्स, छोटी शाखाएँ आएँगी। विच इफ़ अनचेक्ड, यदि इसे रोका नहीं गया, will expand again to former size, तो वह पुनः पूर्व आकार तक फैल जाएँगी। इस पैसेज में पोइट ने यह बताया है कि किसी भी पेड़ को मारना आसान नहीं होता है। अगर हम पेड़ को कहीं से कट कर देते हैं तो उसमें फिर से नई शाखाएं आ जाती हैं और वह समय के साथ फिर से पेड़ बन जाता है। नो, नहीं, the root is to be pulled out, जड़ को उखाड़ना पड़ेगा। Out of the anchoring earth, जकड़ने वाली मिट्टी से बाहर। It is to be robbed, उसे रस्सी डालना, टाइड और बांधना होगा। एंड पुल्ड आउट, और खींचना होगा। स्नैप्ड आउट, झटके से काट कर बाहर निकालना होगा।
और पुल्ड आउट एंटायरली, या फिर पूरी तरह बाहर खींचना होगा। Out from the earth cave, इसे भू गुहा से बाहर। And the strength of the tree is exposed, और वृक्ष की शक्ति का पता चल जाएगा। द सोर्स, जो कि वह स्रोत है, वाइट एंड वेट, सफ़ेद और गीला, द मोस्ट सेंसिटिव, अत्यधिक संवेदनशील, hidden for years inside the earth, धरती के भीतर वर्षों से छिपा है। तो इस पैसेज में पोइट ने यह बताया है कि किसी भी वृक्ष की जो जान होती है उसकी जड़ों में होती है। जब तक आप जड़ को धरती से बाहर नहीं निकाल लेते हैं तब तक कोई भी वृक्ष मर नहीं सकता है। देन द मैटर, तब बात होती है ऑफ स्कॉर्चिंग एंड चॉकिंग, उखाड़ने के बाद सुखाने की, इन सन एंड एयर, धूप में और हवा में। तब उखाड़ने और धूप व हवा में सुखाने की बात होती है। ब्राउनिंग, भूरा पड़ना, हार्डनिंग, कठोर होना, ट्विस्टिंग, मुड़ना, विथरिंग, सूखना। And then it is done, तब यह पूर्ण हो जाती है, अर्थात ट्री मर जाता है। सो यह इस पूरे पोएम का हिंदी एक्सप्लेनेशन था। इस पोएम में पोइट ने यह बताया है कि जो लोग हैं इस समय वृक्षों के साथ क्या कर रहे हैं, किस तरह से उन्हें मार रहे हैं और समाप्त कर रहे हैं, जबकि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि पेड़ पौधे हमारे जीवन रेखा हैं, उनके बिना हम जीवित नहीं रह सकते हैं। इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा वृक्ष लगाने चाहिए और जो हैं उन्हें बचाना चाहिए। सो I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें। So it's enough for the day, we will meet again in next video. Thanks for watching this video.